नमस्कार दोस्तों एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूँ फैंटसी बिनेंग 11 यूटूब चैनल पर और हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेरे पर मुस्कान होगी आज हम इस वीडियो में कबर करने वाले हैं बी बाई भी और के सी सी दोनों ही टीमों के बीच खे रह facilities भी खेले हैं लेकिन दो ही मुकाबलए में जीत मिली है और चार मुकाबले में इस ट्रीम को हर मिली है बात करें दोनों ही टीमों के बाई बारे में दोस्तों ऐनके बाई हैं पर हैं। सेम रहने वाला है यह चेंजेज हमें एक बार फिर देखने को मिलने वाले हैं तो सुरुबात करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे दोनों ही टीमों के अब्डेट और फाइनल टीम के बारे में दोस्तो इसकी जानकारी हम आपको टेली ग्राम spoiler पर प्रवाइड कराते हैं फाइनल टीम हम आपको में टूनामेंट का ये 37 बा और 38 बा मुकाबला होने वाला है भारतिय समय अनुसार 2 फ़र 12 और 2 वज़े से ये दोनों ही मुकाबले खेले जाएंगे वेन्यू की अदी बात करें तो अब तक टूनामेंट के सारे मुकाबले क्हेले गाएं आज एक बार फ़र ये पर आपको आज का मुकाबला देखने को मिलने वाला है बात करें ऐसे में पिछ के बारे में तो एक दर्म बैलेंसिंग बिकेट आपको देखने वाला है क्योंकि ये बिकेट एक आर्टिफिशल बिकेट होता है और मैट के उपर सारे मुकाबले करा जाते हैं यही कराना रहता है कि टॉस का कोई भी प्रवाब दोनों ही इनिगों में देखने को नहीं मिलता है दोनों ही इनिगों में सेम सर्फे समय देखने को मिलता है लेकिन जो अभी तक ट्रेंड चला हुआ आ रहा है तो जीतने वाला कप्तान पहले फिल्डिंग का फैसल दे रहा है और दोस्तों आंकड़े भी यहीं बया कर रहे हैं 36 मुकाबले इस्टूनमेंट के भी तक केले गए हैं जिनमें से 15 मुकाबले पहले बल्ले बाजी करने वाली टीम ने और 21 मुकाबले बाद में यानी की चेस करने वाली टीम ने जीते हैं average score की बात करें तो एक बार फिर आपको 80 से लेकर 100 के बीच में यही score देखने को मिलने वाला है दोनों ही टीमों के recent मुकाबलों की बात करें दोस्तों काफी important section यह हमारा होता है क्योंकि इसी के आदार पर में मालूम चलता है कि दोनों ही टीमों के betting order अच्छे हैं दोस्तों यह पर betting मजबूत है या bowling मजबूत है शुरुबात करें सबसे पहले बात करें वाई-वी के बारे में जैसा कि हमने बताया पिछले चारों मुकाबलों में यह टीम जीती हुई आ रही है और दोस्तों इनकी एक खास बात आप देखिएगा जहां पर ध्यान दीजिएगा एक ही मुकाबले को छोड़ दें तो बचे कुए पांचों मुकाबलों में सामने बाले टीम के इन्होंने काफी बिगट गराए है यानि साथ और आठ का एवरेज इनके बॉलिंग में रहता कर देने वाले हैं तो आप आराम से इनके बल्ले बाले बा mãe को looking को ड्राय कर करा कर सकते हैं लेकिन एथी बात करें के थोड़ी बाले में कंजोर है घ्योंकि यह सामने वाले टीम के विकट काफी कम गराती है और बैटिंग दोस्तों अनेक्सेप्रेट इनकी रहती है क्योंकि एक मुकाबले में इन्होंने 125 रन भी बनाए हैं और एक मुकाबले में मातर 34 रन भी बनाए हैं तो देखने वाली बात है कि कौन सा ऐसा बल्लेबाज जो consistency हमें लगातार score करकर दे रहा है इसका मतलब वो हमारे लिए safe player रहने वाला है तो शुरुबात करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे why we team के बारे में दोस्तो why we team के लिए लगातार open कर रहे हैं ससकांत inran सीबसादर bigot keeper है सबसे ऐची बात bigot keeper in option पर रहने वाले हैं open team के लिए कर रहे हैं इसलिए यह player हमार लüyorsun हो जाता है और सामने वाली team का भी bigot keeper हम अपनी team में लेकर चलने वाले हैं क्योंकि दोस्तों वो एक all-rounder बिकेट की पर है बॉलिंग भी करकर आपको देने वाला है यानि आज के टीम में आप आराम से दो बिकेट की पर अपने टीम में शामल करकर चल सकते हैं दोस्तों बात करें अपन एस इंदरन के बारे में तो पिछले चारों मुकाबलों में अच पर बल्लेवाजी करते हुद दिखे गए थे टीटोएंटी के इंटा इसार पिलियर है दोस्तों इसलिए आप आराम से ने कैप्टन बाइस के बारे में तो यहां पर आप स्टार्टेंग से देखोगे दोस्तों इनको इनके आपको रन नहीं देखेंगे लेकिन पिछले दो मुकाबले में शांदर 23-27 रन की पहरी खेली है और बॉलिंग की बात करना तो बॉलिंग में अदना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर रहे हैं लेकिन फिर भी ओल रांडर पिलियर हैं तो ऐसे मैं इस पिलियर को आपने टीम में शामिल करका चल सकते हैं दोस्तों 29 के एवर पॉइंट को यह अरने कर रहे हैं वहीं आती बात करें अपने थीशन के बारे में दोस्तों रगु कुले शिंगम थीशन के बारे में बात करेंगे तो पिछले कुछ मुकाबलों से तीसरे नंबर पर यह बैटेंग करने आ रहे हैं और लास्ट मुकाबले में ही 41 रनों की इ यह नहीं कर रहे हैं इसलिए इस तरह पॉस्ट्रिफ टीम में शामिल करना है कैप्टन बैस कैप्टन सी आपको स्मॉल लीगों में इनको लेकर नहीं चलना है अब बात करें एम कॉमार महिंद्रन के बारे में दोस्तों सुरुवाती मुकाबलों में टीम के लिए ओपन करने आ पिर भी दोस्तों चे बार चे मुकाबले के लिए पांच बार ड्रीम टीम का हिस्सा रहे हैं 33 पैजरेंग है लेकिन अभी के लिए हम चुड़कर रहे हैं इंसे अच्छे पिलियर मिलेंगे तो उन्हें ही टीम में शामिल करकर चलने वाले हैं दोस्तों हेड्ट एड़ बना बल्ले से इसके पहले बाइवाले मुकाबले 15 हूरा निज्वायार नाफ़े तो हर प्रवा के बारे में dress दे रहाएंअ member κर अबिधा को yhtोक्र रहें करने कर रहें या, best option कैप्टेन बाइस का आपके लिए यह प्रवा के बारे में दोस्तो शांदार यह ओल राउंडर प्लियर है लेकिन बैटिंग ओडर की बात करने सेटवे नमबर पर आता है पर जैसा कि हमने टीम स्टार्टिंग में बताया है कि इस टीम के बिकट नहीं गिर रहे हैं इसलिए बैटिंग का मुखा इनको नहीं मिल रह हैं दोस्तों शांदार इस्ट्राइक बोलिंग यह करते हैं और ऐसे में दो से तीन बिकट खाते हैं तो दोस्तों निशेत तोर पर आपके लिए बैस टाप्सन ही रहने वाले यह रहे चुके हैं बागि दुश्तों मनी को आप ड्रॉप करियेगा कोई काम का यह प्लियर नह नहीं इसके पहले एक अबर फिका है कोई बिकेट नहीं मिला है यह थोड़ी बहुत आप रिसक लेना चाहते हैं यदि इनसे अच्छे प्लियर हमको बॉलिंग सेक्षन में नहीं मिलेंगे दोस्तों इनको लेकर चलने वाले हैं और इनसे अच्छे मिलते हैं तो हम उनको ही आने कर रहे हैं बागी दोस्तों बात करें बिगने इसके बारे में दोस्तों इसन प्रफ में यह करते हैं और दोश्तान कर जरूर Воerekर जरुर यह देते बागी दोस्तों दयनंदन को छोड़कर चलिएगा दोस्तों जिशनु दिवांकर को आप छोड़कर चलिएगा अब शुरूबात करें और बात करें बैटिंग बैंच स्टेंग से दोस्तों यहां से किसी प्लियर को टीम में जगा मिलती है तो इसकी जानकारी टेलेग्राम से पर प्रोवाइड करा दी जाएगी दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करिएगा चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरू करिएगा अब बात कर रहे हैं हम कौन सीसी के बारे में दोस्तों जो पिछले मुकाबले में हमने आपको बताया इस टीम क दो वर कबर करने के बाद बिकट भी निकाल कर दे रहा है यदि प्लिंग मिलेगी हैंड़ पर संट टीम में शामिल करेंगे लेकर इनकी एनपस्तिती में देखते हैं कि ओपनिंग कौन करने आ रहा है दोस्तों ओपनिंग करने आए पिछले मुकाबले में जदरान हाला कि स्कोर की उम्मीड इन से बिलकुल भी नहीं करते हैं क्योंकि इन्होंने मात्र एक मुकाबले को छोड़े दें तो 25 मुकाबलों में स्कोर करकर नहीं दिया है वहि बॉइल टीम के लिए open कर रहे हैं तो ऐसे में मात्र एक और दो मुकाबले ऐसे रहे हैं जिन में इन्होंने score किया है बागी इनके बल्ले से ज्यादा score नहीं है तो अभी के लिए से आप छोड़ो कर चलिएगा आगे बढ़ते हैं बात करेंगे अक्षय धानी के बारे में दोस्तों इम्परेंट पिक है क्योंकि विगट कीपर्इम में रहने वाला भी और जीए उवर यानि ऑबर देखें नंबर तीन पर बल्ले वाज़ी कर राएं तो ऐसे में अपने टीम तयार करकर चलने वाले हैं बागी बात करने देश पांडे के बारे में पचले दो मुकावलों में इनके बल्ले से कोई स्कोर नहीं है हाला कि इसके पहले के दो से तीन मुकावलों में स्कोर नहीं किया है पर इतना बड़ा स्कोर नहीं किया है कि दूस्तों इन्हें टीम म पर इनका रहता है जातर पांच में नमबर पर बल्लेबाजी करते हुँ देखने वाले हैं लेकिन ओवरॉल देखके तो दो ही मुकाबले ऐसे रहे हैं यहां पर स्कूर किया है यानि हैट टो एड़ स्मॉल लीगों में यह रिस्क हो सकता है क्योंकि दोस्तों सामने वाली टीम की बॉलिंग आज काफी अच्छी है तो ऐसे में इनक से स्कूर की उम्मीद बिल्कुल नहीं करते हैं इसको भी हम अभी के लिए ड्रॉप करकर चल रहे हैं आगे बात करें दोस्तों आशीश मेकर के बारे मैं तो पिछले चार मुकाबले इन्होंने केले हैं एक मुकाबले बॉलिंग नहीं किये बागी दोस्तों ओवरॉल दो दो ओवर कबर तो कर रहे हैं पर दो ही मुकाबले में बिकेट नकाल कर दिये हैं बॉलिंग सेक्षन में हमें और भी अच्छे पिलियर मिले हैं तो इन्हें हम अभी के लिए ड्रॉप कर रहे हैं बागी दोस्तों बहुत इम्पुर्टन पे suppressed के दोस्तों इसे हम अमने पर लेकर चलने वाले हैं टूटल चार मुकाबले नों ने खेले हैं आट रवर फेक हैं और पांच बेकर टीम के लिए नेखाले हैं एमपरेंट पे कर गरांड लिग में भी आप इस प्लेयर को ट्रा करकर चल सकते हैं बागी बात करेंब सरजाद के बारे में दोस्तों दो अबर यह लगातार कवर कर रहे हैं इसे हम अपनों टीम में शामिल करेंगे क्योंकि दोस्तों एक और दो मुकाबले ही ऐसे रहे है जिन्हों एने बिक्ट नहीं मिले हैं बागी हर मुकाबले में एने बिकट मिले हैं important पेते हम इसे लेकर चलने वाले हैं दोस्तों तेज क्रिशना को आप आराम से drop कर सकते हैं पर बल्ले बाजी कर रहे हैं ऐसा ही आप प्रमोश सर्माक साथ कर सकते हैं बागी बैंच स्टेंग से दोस्तों यदि कुछी प्लेंग मिलती है तो इसकी जानगाई टेलीग्राम चलेपर प्रुबाइड तरह दी जाएगी दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को ल बूलिएगा चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरू करिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाज जाए